polytechnic कॉलेज में एडमिशन किस तरीके से होता है? अगर हम चाहें कि एक अच्छा सा हमें सरकारी कॉलेज मिले और वो भी बेस्ट ब्रांच के द्वारा, तो हमें क्या-क्या प्रोसेस फॉलो करनी होती है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हर साल एडमिशन लेते हैं polytechnic यानी कि डिप्लोमा इंजीनियरिंग में। polytechnic को सेकेंड वर्ड में हम लोग डिप्लोमा भी बोलते हैं। अगर आप इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं तो इंजीनियरिंग में जाने के आपको बेसिकली इंडिया में तीन तरीके जो ज्यादा फॉलो होते हैं। पहला आईटीआई है ना, दूसरा polytechnic, तीसरा है बीटेक। आईटीआई से जाओगे तो छोटे लेवल के इंजीनियर बनोगे, polytechnic से जाओगे तो थोड़ा उससे बेहतर होगा, बीटेक से जाओगे तो मेन वाला इंजीनियर होता है, है ना। polytechnic जो होता है वो बेसिकली इंजीनियरिंग का डिप्लोमा है, इसलिए इसको polytechnic को नाम दिया गया है डिप्लोमा का, तो इसे डिप्लोमा भी हम लोग कहते हैं। क्या डिप्लोमा भी कहते हैं, लेकिन ये इंजीनियरिंग डिप्लोमा है। रिक इंजीनियरिंग डिप्लोमा, इंजीनियरिंग का मतलब civil engineering, mechanical engineering, computer engineering, है ना, textile engineering, any other branches. तो इंजीनियरिंग में आपको एडमिशन होता है। तो आपका सर हमें सिविल चाहिए, हमें इलेक्ट्रिकल चाहिए, हमें कंप्यूटर साइंस चाहिए, तो वो कैसे मिलेगा, यानी आपको उस पसंदीदा ब्रांच में एडमिशन कैसे होता है, इसको हम लोग बहुत ही इजी वे में समझेंगे, क्योंकि मैंने खुद डिप्लोमा किया हुआ है और हजारों स्टूडेंट हर साल हमारे कोचिंग संस्थान से पूरे वर्ल्ड वाइड इंडिया में जाके अपना परचम लहरा रहे हैं। तो प्रोसेस इतना आसान बताएंगे कि आपके दिमाग की खोपड़ी में सेट होने की पूरी जिम्मेदारी है। पहले देखो इसके कुछ रूल हैं, है ना, इसके कुछ रूल हैं और इनको आपको फॉलो करके ही आप जा सकते हैं। जैसे पहले आपका फॉर्म रिलीज होगा, क्या होगा आपका, सबसे पहले फॉर्म रिलीज होता है polytechnic का, तो आपको सबसे पहले कह लीजिए फॉर्म भरना होगा, ठीक है। ऑनलाइन आता है फॉर्म, है ना, ऑनलाइन फॉर्म आएगा, आप घर से ही, है ना, ज्यादातर यह फरवरी मार्च, है ना, महीने में हर साल निकलता है। फॉर्म भरेंगे तो फॉर्म भरने के बाद आपका एग्जाम डेट आएगा और एग्जाम होगा, तो आपको एग्जाम होगा। यूपी में ऑनलाइन एग्जाम होता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है, बाकी स्टेट में ऑफलाइन होता है, ओएमआर बेस्ड होता है, यानी कि आपको क्वेश्चन आंसर आएंगे, आपको बुकलेट पेपर पे आंसर शीट करना होता है, ठीक है। तीसरा, जब एग्जाम देंगे तो इसके बाद आपका फिर कुछ दिनों बाद रिजल्ट आएगा, ठीक है, रिजल्ट आएगा। अब रिजल्ट में आपको अभी तक जितना अच्छा किए हैं उसके अनुसार आपको रैंक मिलेगा कि ऑल ओवर इंडिया आपका रैंक क्या है, जिसका जितना बढ़िया रैंक। जैसे किसी का रैंक फाइव आ गया, मान लो किसी ने एग्जाम दिया उसका रैंक फाइव आ गया। रैंक फाइव का मतलब ये होता है कि आप पांचवें स्थान पे हो, आपसे पहले चार स्टूडेंट, चार कैंडिडेट और है जो बेहतर हैं, आपसे आगे हैं, उनका नंबर अच्छा है।
किसी का एक हजार स्टूडेंट, एक हजार रैंक आया है, इसका मतलब कि 999 बच्चे उससे और अच्छा किए हैं, वो आगे हैं। तो जिसका रैंक जितना बढ़िया है ना, वन टू थ्री, उतना अच्छा कॉलेज मिलेगा। अब जब रिजल्ट आएगा ना, तो अब रिजल्ट आने के बाद आपका एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होता है और यहाँ पे आपके रिजल्ट के बाद होगी काउंसलिंग। बहुत सारे स्टूडेंट इस वर्ड को पहली बार सुने होंगे, बहुत बच्चे जान रहे होंगे। काउंसलिंग, काउंसलिंग को शॉर्ट फॉर्म में एडमिशन प्रोसेस भी कहते हैं। यहीं से आपका कॉलेज में दाखिला होता है, एडमिशन होता है। इसमें हमें एडमिशन में समझना, अभी तक आपसे ब्रांच कॉलेज नहीं पूछा गया है, तो कब हमसे पूछा जाएगा भाई साहब आपको सिविल चाहिए, इलेक्ट्रिकल चाहिएगा, या आप कब बता पाओगे? तो जब आपकी काउंसलिंग होगी, इस काउंसलिंग में आपके रैंक के अनुसार आप चॉइस फील करते हो। ऑनलाइन काउंसलिंग होती है पूरे स्टेट में, तो इसमें आप चॉइस फील करते हो। चॉइस फील का मतलब आप पसंद से बताते हो सर हमें लखनऊ कॉलेज में दे दीजिए, सिविल खाली है तो सिविल दे दीजिए, इलेक्ट्रिकल खाली है तो इलेक्ट्रिकल दे दीजिए, या फिर पटना वाले में सर ये खाली है हमें दे दीजिए। तो आप भी कहोगे सर अच्छा जो सबसे बढ़िया कॉलेज है या बढ़िया ब्रांच है, सब लोग कहेगा हमको यही चाहिए, सब लोग कहेगा हमको तो यही चाहिए। अब सब लोग जब क्लेम करेंगे कि हमको यही ब्रांच चाहिए या यही कॉलेज चाहिए, तो बोर्ड को होगा दिक्कत, यार ये भी मांग रहा है वो भी मांग रहा है, तो वो किसे देगा? तो वो कहेगा भाई साहब इधर आओ, ये रैंक हम चेक करेंगे, जिसका रैंक बढ़िया है उसको देंगे। मान लो किसी का रैंक 50 है या चौवन है और किसी का रैंक 5 है, वो कहेगा सर हमें ये कॉलेज दे दो, ये भी कहेगा हमें भी दे दो, तो कहेगा रुको भाई, पहले इसका बढ़िया नंबर आया है, इसने ज्यादा अच्छा किया है, पहले इसको मिलेगा, फिर अगर बचेगा तो इनको मिलेगा। इसलिए रैंक बहुत अच्छा आना चाहिए ताकि आप जो चाह रहे हो वही कॉलेज मिले। और इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं काउंसलिंग। काउंसलिंग में आपका निर्धारित होता है कौन सा ब्रांच, कौन सा कॉलेज। फिर यहाँ पे आपका जब कॉलेज के बाद आप काउंसलिंग करेंगे तो काउंसलिंग के बाद फिर से एक प्रोसेस आता है। काउंसलिंग के बाद आपका एक प्रोसेस फिर आता है, क्योंकि आपने यहाँ पे अभी तक सिर्फ चॉइस फिल किया है। अब चॉइस फिल करने के बाद आपका फिर से क्या आएगा, सीट अलॉटमेंट रिजल्ट, राइट। आपका कौन सा सीट मिला, सीट अलॉटमेंट रिजल्ट, अगेन आपको एक रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा, ठीक है, जिसको बोलते हैं सीट अलॉटमेंट रिजल्ट। आपको कौन सा सीट अलॉट हुआ है वो यहाँ पे हमें पता चलेगा। अब जब यहाँ पे पता चल गया तो आप, आप जाके डॉक्यूमेंट अपना वेरिफिकेशन करवाएंगे और फाइनली जिस कॉलेज में आपको भेजा गया है, है ना, वहां पे आपका एडमिशन होके पूरा पढ़ाई का प्रक्रिया पूरा होगा। तो ये स्टेप से आपको गुजरना है। उम्मीद है कि आपको ये काफी आसान वे में समझ में आ गया होगा कि कौन-कौन सी सीढ़ियां चढ़नी है, कौन-कौन से लेवल को पार करने के बाद हमें एडमिशन मिलता है। और अगर आप polytechnic की तैयारी कर रहे हैं तो polytechnic की तैयारी पूरा यहाँ पे इस चैनल पे आपको कराया जाता है। वीडियो अच्छा लगता है तो एक प्यार से लाइक और नए व्यूअर सब्सक्राइब कर लेंगे। सब्सक्राइब इसलिए करेंगे ताकि पूरी तैयारी आपको कराई जा रही है। अगर आप polytechnic में फॉर्म भरे हैं, एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, काउंसलिंग करना चाहते हैं या कुछ भी करना चाहते हैं तो हमारी पूरी टीम आपको सपोर्ट करेगी। आप गूगल प्ले स्टोर पर Raceva ACADEMY के नाम से मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिए। हाँ भाई, डाउनलोड करने के साथ ही आप वहां से अपना polytechnic का फुल कोर्स हमारे यहाँ अवेलेबल है, डेली चलाई जाती है, recording batches plus live batches दोनों, और फीस बहुत कम है। ठीक है, तो आप यहाँ पे जाके ऐप पे अपना कोर्सेस बाई कर सकते हैं बहुत कम फीस में। अगर आपको कोई और सहायता चाहिए तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर है ना, अगर आपको क्लास ज्वाइन करना है तो ही आप हमें कॉल या मैसेज करके व्हाट्सएप करके कांटेक्ट कर सकते हैं कि हाँ सर हमें भी polytechnic की पूरी तैयारी करनी है। और मेरा मानना है कि आपको तैयारी करके जाना चाहिए ताकि आपको रैंक बढ़िया मिले। ये ना रे अरे यार अगले साल करेंगे, इस बार गड़बड़ हो गया। क्योंकि रैंक बढ़िया तो कॉलेज बढ़िया, नहीं तो तुम कहोगे मुझे ये मिल गया दूसरा कोई छीन ले जाएगा। तो पूरी तैयारी कीजिए और अच्छी तैयारी कीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। बढ़िया लगा होगा तो लाइक और कमेंट्स करके जरूर बताना कि हाँ सर काफी नॉलेजेबल वीडियो तो अच्छा लगा। अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे। हम आपसे मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक आप पढ़ाई करते रहिए, मुस्कुराते रहिए एंड आप सभी को ऑल the very best है।